Hello guys, welcome to tasty food and foodie. आज हम बनाएंगे digestion goli. इसके लिए मैंने hing का एक पैकेट लिया है जो टेन रुपीज़ के करीब होता है, और इसे तवे पर हम अच्छे से रोस्ट करेंगे। तो जब इसका थोड़ा सा कलर चेंज हो जाए, आपको लगे कि ये रोस्ट हो चुकी है, तो इसे हम अलग बर्तन में निकाल लेंगे। इसी गर्म तवे पर हम डेढ़ चम्मच जीरा और एक चम्मच अजवाइन को रोस्ट करेंगे। फ्रेंड्स, आप क्वांटिटी देख ही रहे हो, इसे अच्छे से हम रोस्ट करेंगे। इसलिए जीरे को मैंने इस तरह से कर दिया है। स्प्रेड करने के बाद दोनों चीज़ों को अच्छे से रोस्ट करेंगे और इसमें डालेंगे हम एक चम्मच धनिया, साबुत धनिया होता है ना जो, वो डालेंगे। वो जो होता है वो ठंडा होता है और लीवर के लिए बहुत अच्छा होता है। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप जो घर का नॉर्मल होता है ना, वो भी आप धनिया पाउडर वो भी डाल सकते हो। फ्रेंड्स, इन तीनों तीनों चीज़ों को अच्छे से रोस्ट करेंगे। उसके बाद इसे हम मिक्सिंग जार में निकाल देंगे और इसका महीन पाउडर बनाएंगे। और मैंने इसमें hing भी डाल ली है ताकि इसे भी हल्का सा सेक लगा दें ताकि ये अच्छे से क्रंची हो जाए और जब हम इसे ग्राइंड करें तो इसका पाउडर बढ़िया बन जाएगा। फ्रेंड्स, इसे थोड़ा सा हल्का सा ठंडा करें तभी इसे ग्राइंड में डालें। इसे हल्का सा दरदरा सा पेस्ट बनाएंगे, थोड़ा सा हल्का सा, इसके जो दाने हों थोड़े से हों, ज़्यादा नहीं। इस तरह से पाउडर बन गए। मैंने एक पैन में दो चम्मच, दो से तीन चम्मच पानी के डाले हैं। और फ्रेंड्स, इसमें डालूंगी मैं चीनी। फ्रेंड्स, चीनी आप तीन से चार चम्मच इसमें चीनी डालो। अगर आप थोड़ा सा मीठा कम अवॉइड करते हो तो आप इसे कम भी कर सकते हो, लेकिन मीठे के बिना ये goli अच्छी नहीं लगती है। तो आप चाहें तो इसमें शक्कर और चाहें तो आप इसमें गुड़ यूज़ कर सकते हो। जब इसकी चाशनी बन जाए, चाशनी में फ्रेंड्स ये होता है कि जब आप इसकी goli बनाएंगे ना, तो जो मार्केट्स में जो टॉफ़ीज़ होती हैं, goli होती है, कैंडीज़ होती हैं, बिल्कुल वैसा ही क्रंच होगा इसमें। आपका जो पेस्ट होगा वो।
फ्रेंड्स, इसमें मैंने काला नमक डाला है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हो, लेकिन मैंने इसे इसमें एक से डेढ़ चम्मच काला नमक डाला है। और इसे गैस को हम ऑफ कर कर इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। फ्रेंड्स, आप इसमें आप और थोड़ा सा, मुझे थोड़ा सा इसका मीठा कम लगा तो मैं इसमें थोड़ी सी चीनी और डालूँगी। जैसे आप मार्केट में देखते हो ना, वाइट वाइट सा ऊपर पाउडर लगा होता है, वो उसमें शुगर होती है, चीनी होती है। तो मैंने इसी तरह से चीनी ली है और इससे की हेल्प से मैं इसके गोलियाँ बनाऊँगी, दो तरह की शेप्स दूँगी। आप देखिए बहुत बढ़िया लगेगी, टेस्ट बहुत ही बढ़िया है। और सबसे ज़रूरी इम्पोर्टेंट ये है कि ये खाने को पचाता है और आप जैसा मर्जी खाना खाएं, खाने के बाद एक गोली आप खाएंगे, कोई एसिडिटी गैस की कोई प्रॉब्लम नहीं होगी फ्रेंड्स। इसलिए ये वैसे भी पेट के लिए अच्छी है। तो आप सभी को यही मैं आप कहना चाहती हूँ कि आप ज़रूर बनाएं ये गोली हेल्थ के लिए। ये देखिए फ्रेंड्स, ये अच्छे से जम चुके हैं। अब इसे गरम-गरम से हम छोटी-छोटी इसकी गोलियाँ बनाएंगे। अगर ये इसका पेस्ट ठंडा हो गया ना तो ये गोली अच्छे से नहीं बनेगी। देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से मैंने इसकी छोटी-छोटी गोलियाँ बनाई हैं। अब मैं आपको पेड़े बनाना भी दिखाऊंगी, जो आप मार्केट में कहीं होते हैं ना Hing peda, वो भी मैं आपको इसी तरह से बनाकर दिखाती हूँ। मिनटों में रेडी हो जाते हैं। गरम गरम पर ही आप बस ध्यान रखना है कि जब इसका पेस्ट गर्म है ना हल्का सा, तभी इसे बनाएं। और मैंने ये देखिए पेड़े बनाने के लिए थोड़ा सा बड़ा, आप इसकी थोड़ी सी क्वांटिटी थोड़ी सी बढ़ा दें और इसे पेड़े से शेप में दे दें जैसे मार्केट में होते हैं। और इसमें हमने जो चीनी पीसी हुई है वो इसमें डाल दी है। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और Hing peda बनकर रेडी है, जो हेल्थ के लिए अच्छा है। I hope आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी फ्रेंड्स।